प्रियंका और शालिंग की लड़ाई में कौन सही कौन गलत पूरी अबडेट जानने के बाद आप मुझे बताईए और पूरी अबडेट बताने के बाद मैं भी आप लोगों को बताऊंगी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए बैल आकिन को दबाईए इस वीडियो को लाइक कीजिए शर कीजिए नॉमिनेशन टास्क हुआ और फिर उसके बाद जो है नॉमिनेशन से बचने का भी एक टास्क हुआ वोटिंग लाइन ओफ होने के बाद जो होना था वो तो हो गया है पर उसके बाद जो है जो शालिंग हमेशा ही बोलते हुई ये बैठते थे क मुझे नॉमिनेशन से कभी डर नहीं लगता है मैं तीना के लिए ये सब चीज़े करता हूँ आखी का तीना तो डरती ही है और जब भी जब नॉमिनेट होती है तब उनके हवाईं जो है उड़ जाती है तो तीना ने बोल दे कि बही मैं तो तुमें नॉमिनेट नहीं रहने दूँगी राशन गया भार में तो ये चीज़ जो है प्रियांका को काफिस दा बुरी लगी जहां पर प्रियांका ने आवाज उठाई कि भई तुम ऐसा क्यों कर रहे हो एटलीज जो तुम बोलते हो तो उस पर स्टैंड तो लो तो जहां पर तुम डरते हो तो भई शालिन ने बोला हम भी डरता हूं वो भी डरती है हम लोग तो एक दूसरे को नॉमिनेट नहीं करेंगे हम हमें राशन नहीं चाहिए जहां पर प्रियांका ने आवाज उठाई कि भई फिर तुम दो-दो बाते क्यों करते हो अगर डरते हो तो डरो करके बोलो अगर तुम डरते नहीं हो तो तुम कर्वेंसी के हिसाब से जो है तुम ये बात बोलते हो कि भई मैं डरता नहीं हूँ या अभी आके बोलने लगे हाँ मैं डरता हूँ यह सक चीजे नहीं चलती है जहां पर शालिन काफिजा भड़क गए और बहीं पर प्रियंका के सामने पूर समान उठा के फेक दिया भाई यह बहुत ही गलत बात की है और यहां पर जो भी प्रियंका बोल रही है शालिन के सामने वो सोला आने सची बात है सही बात है क्योंकि उसमें आवाज उठाई तुम जब बोलते हो भई मैं डरता नहीं हो तो फिर डर क्यों रही हो और वैसे भी नॉमिनेटर तुम यहां तक पहुंच गए हो अगर तुम्हें जनता पसंद नहीं करती है तो चले जाओगे अगर तुम्हें पसंद करती है तो तुम वहीं पर रहो क्योंकि इसने पूरे घरवालों के लिए सोचा है आजकल तो वैसे भी इंसानियत कम है अगर कोई इंसान थूड़ी से इंसानियत दिखा देता है तो दूसरों में जाग पड़ती है इंसानियत हाला कि अभी आपके क्या विचारा कौन सही कौन गलत है इसी के साथ मैं लेती जादा नमस्कार